कि नमस्कार शिक्षार्तियों मैं कृष्षकांत्रिपाथी एनवेस के इस इस्टूडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं आज हम जिस विश्यव चर्चा करेंगे वह है भासा शिक्षण के मनो वैज्ञानिक आया हम सभी जानते हैं कि भासा एक मनो सामाजिक त्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्दद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द हों और मैं बहुत होंगा कि मिश्रा जी हमें बताएं कि कौन-कौन से वह सामाजिक अस मृणवैग्णिक आयाम या पक्ष हैं जो भाशा के सिक्षन को प्रवावित करते हैं भाशा के तो मौन बहुत आयाम समझ में आ रहा है। लिकिन इस कक्षा में और इस वारता में जिस चीज पर हम चर्चा करेंगे। वह है भाषा सिक्षण के मनोव एग्यानिक आया। मतलब लैंग्विस टीचिंग का क्या साइकॉलाजिकल आस्पेक्ट है, उसका क्या साइकॉलाजिकल डैमेंशन है, उसका डिसेक्षिन, उसका विशलेशन, उसका संसलेशन करेंगे. हम यह बाट ठेक तरीके से जानते हैं, डग साइब, कि प्रतेक बालक भाषा का एक सारवभॉमिक स्वरूप लेकर जन्म लेता है. आजकल हम यह स्विकार करने लगे हैं, कि स्वरभॉमिक स्वरूप जो है भाषा का, कोई भी बच्चा जब पैदा होता है, तो उसके साथ होता है. इने टेस्ट थियोरी जो हम बताती है, जो बताती है, और जैसे हम देखने, सुनने, चलने और अन्यशारिक वो मानसिक शमताओं के साथ पैदा होते हैं, ऐसे में दुनिया का प्रतेक बच्चा, तीन से चार वर्ष की आयू तक, अपने आस पास बूली जाने वाली का बच्चा जो है, वह भाषा की जटिल सनरशनाओं को ना केवल समझता है, बलकि विभिन परिस्तितियों में उसका अनुप्रयोग भी करता है, तो यह बात हमें मानना पड़ेगा, लेकिन ऐसा तब तक, जब तक कि उस बालक में कोई दिमागी तोर पर कोई कमी ना हो, दि जैसे हम युनिवर्सल ग्रामर कहते हैं, जी आप कुछ कहना चाह रहे थे, इसे आपने जो कहा कि मानसिक रूप से सक्षम हो, उसी में जोड़ना चाहता है कि अधिगम अच्छमता से जोड़ा हुआ कोई कारण ना हो, जब भी मैं यह बात कह रहा हूं कि वह दिमागी तोर पर उसे कोई कमी ना हो, तो इसका मेरा सीधा से मतलब है कि उसके अंदर कोई learning disability language को लेकर नहीं है, यदि है तो उस particular dimension में, उस particular पक्षम में, उस विशेस पक्षम में, उस विशेस आयाम में, वो हो सकता है कि कम जोरो, जैसे हम लोग आजकल डिसलेक्सिया हो गया, अलेक्सि शब्दों की जडिलता के कारण सही उचारण नहीं कर पाते हैं, जब तीन या चार या पांस सेलेबल का कोई word होता है, तो बच्चों को उसको उचारण करने में मुश्किल आती है, लिकिन बच्चे उसका अर्थ बखो भी समझते हैं, वो उच्चारण हो सकता है कि किसी कार स्कूटर जो घर में रखा हुआ है, उसी की चर्चा हो रही है, जो दस वर्सों से ऐसे ही पड़ा है, जिससे कभी चला है नहीं किया है, तो जैसे स्कूटर को, लिकिन करता क्या है बच्चा, जब आप उसको स्कूटर बोलते हैं, तो हो सकता है बच्चा स्कूटर ना बोले बच्चा केवल कूटर बोल के काम चला ले या गर्म आप बोलते हैं तो हो सकता है बच्चा गर्म ना बोल पाए घरम बोले जन्म बोलते हैं आप तो हो सकता है जन्म ना बोल पाए जन्म को जन्म बोले स्कूल को कूल भी बोल सकता है वो या सकूल भी बोल सकता है तो इस तरीके की हम लोगों को चीजे देखने को मिलती है लेकिन बच्चा यह जानता है कि स्कूल का मतलब वह है जहां मैं रोज जाता हूँ और जहां मैं खेलता हूँ प्ले स्कूल में वह यह जानता है कि स्कूटर चलने के काम में आता है भले ही दशवर्सों से रखा हुआ है वह यह जानता है कि गरम किस चीज को बोलेंगे गरम किस चीज को बोलेंगे भले वो गरम ना बोलके उसको गरम बोल रहा है और जो बाते मैंने अभी हालिया कि इनके समस्त बाते भाषा के मनोवैज्ञानिक पक्षों अथवा आयामों की तरफ ही संकेत करती नजर आती है और जब हम देखते हैं इस चीज़ को तो आपका मूल प्रशनता के भाषा सिक्षण के मनोवैज्ञानिक आयाम क्या है तो भाषा सिक्षण के तीन मनोवैज्ञानिक पक्ष अथवा आयाम हैं पहला मात्र भाषा का सिक्षण दूसरा द्वितिय भाषा अथवा अन्य भाषा के रूप में सिक्षण और तीसरा विदेशी भाषा के रूप में सिक्षण लेकि हम जो मनुवय ज्यानिक आयाम हैं उनको तीन तरे से समझ सकते हैं मात्र भाशाक संदर्ब में दुती भाशाक संदर्ब में और विदेशी भाशा के संदर्ब में मैं चाहूँगा कि आप एक-एक करकेश पर थोड़ा प्रिकास डालें सबसे पहला जो जो प्रश्न उठता है मात्र भाशा के सिक्षक के संदर्ब में और गर zeggen उनको जाती है जिसे वह दिन रात सुनता है इसी परत्वाशा ही कहे सकते हैं और बच्चा स्वाभावी ग्रूप से अपने घर और समाज के वातावर्ण में इसको एक्वार करता है इसके लिए उसको अलग से सिखाने के जरूरत नहीं होती है हम लोग in net capacity का मतलब यह समझते है कि उसका brain इस तरीके से structured है यह वह चीजों को बड़ी आसानी से भाशा संदर्बत यदि उसके आसपास परिवेस्ट में वह भाशा मौझूद है उसको सीख सकता है और बच्चे में भाशा की जन्रजाक शमता होती है हम रोज मर्रा के अनुवाँ से यह जानते हैं कि ज्यादा तर बच्चे स्कूल के सिख्षा के सुरुआत से पहले ही भाशा के जटलताओं और नियमों को आत्मशात करके पौन भाशिक शमता रखते हैं जिसमें वह अपने आवशक्ता के अनुशार सब्दों का प्रयोग करते हैं जी मैं यहां देख रहा हूँ कि जो प्रतम भाशा या मात्र भाशा है उसके सिक्षण से सम्मंदित विसे सी ओजनाई हम लोग नहीं बनातेंगे कि बच्चा उसमें दक्च होता है लेकिन हम सिक्षण को चाहिए कि उस पर भी हम ध्यान दें क्योंकि जो परिवार की भाशा है परवेश की भाशा उसमें सुदता और सुदता का मिस्रन रहता है और उस भाशा का भी हम बच्चों में थोड़ा परस्करन करें कि अध्यापक की ज्मेदारी है। island businessesें की जब चोटा बच्चा उसके पासा आता है और जब scooter को scooter बोलता है तो वह ऐसा ना करें कि sweater ही बोलने दे। स्कूल को सकूल बोलता है तो ऐसा न रखे कि सकूल ही बोलने दे यहाँ परिमार्जन आवश्यक है हाला कि यहाँ शब्द उसने अपने परिवेश की भाशा से सिंखा है कि जो सब्द बोले जा रहे हैं जो दूसरा आदमी समझता है उन सब्दों का परियोग बच्चा भी करे और यह सरोमान है कि प्रतेक व्यक्ति की भाशिक दक्षता वेदेसी भाशा के अपिक्षा मात्री भाशा में तो अधिक होती है और यह पूरी दुनिया में स्विकार है इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है और इसी कारण मात्री भाशा के द्वारा किसी विशय को अधिक आसानी से समझा जा सकता है और उसके द्वारा विचारों की अभिव्यक्ति अधिक प्रभावपूर्ण धंग से की जा सकती है तो इससे यह बात समझ में आती है कि in net capacity होने की वजह से जो कि जिसके चर्चा करता है इन net capacity होने की वजह से बच्चा जो है आस पास परिवेश की जिसे हम मात्री भाशा कहते है उसको बहुत सहज सरल और सुगम तरीके से सीख जाता है और थोड़ा सा यदिया ध्यापक उसका परिमार्जन करे तो वह उस पे बिलकुल दक बूलने का स्किल्स दो स्किल्स वह सीख जाता है और इन दो स्किल्स में कोई सीखने जैसी बात भी नहीं है अब बाकी के दो स्किल्स जो है लिखना और पढ़ना यह जरूर उसे सिखाने के जुरत विद्याले और अध्यापक के जिम्मेदारी बनते है लेकिन दो स्किल्स सुभ करते हैं अन्य भाषा के लिए सिक्षन पध्यति क्या है तो भाषा सिक्षन का प्रहो क्लख्ष कीवल भाषा ही सिक्षाना होsome ना कि भाषा के बारे में व्याकरने के वक्तव देने की कला सिखाना सामानिते हैं हमारे कक्षा कक्षों में हम देखते हैं कि भाषा सिखाने से ज़्यादा जोर जो है वो भाषा के गूड संरशनात्मक संटाटिक स्ट्रक्ट्टर को सिखाने पर होता है ना कि भासा के बारे में, इसे हेलीडे में होदे ने भी तीन पक्ष रखे हैं, कि learning language एक विशाय के रूप में, learning about the language जो भासा विज्ञान के लोग करते हैं, भासा के विशाय में सीखते हैं, और learning through language और भासा के माध्यम सीखते हैं, तो हमारा उद्देश प्रात्मिक इस्तर पे होना चाहिए कि हम भासा विशाय के रूप में, भासा विशाय के रूप में सीखें, ना कि उसके व्याकरणिक सन्रचनाओं पे बंदे, इसलिए मौखिक वारता लाब पर विशेष धियान दिये जाने के जरुरत है, जो डे टुडे काम्यूनिकेशन है, और द्वितिय भासा सिक्षन की आदर्स स्थिति उस भाशा को उसके मूल भाशियों के परिवेस में उनसे प्रत्यक्ष बात चीत करके उसी प्रकार सिखाना है, जिस प्रकार भालक अपनी मात दिवाशा सीखता है, भाशा सीखने का चुकि इननेट कैपैसिटी जब हम स्विकार करना है ल पाती है, और इसलिए अध्यापक को भाशा सिक्षन में सिक्षार्थी या सिक्षार्थियों की मात्री भाशा के कारण उत्पन होने वाली बाधाओं को दूर करने पर बल देना चाहिए, और मात्री भाशा को व्यक्ति समाज मेरा करतों सीख लेता है, किन्तु अन्य भाशा सिखाते समय उसे अन्य समस्याओं का सामना करना परता है, तो इससे यह बाध प्रमाणित होती है, कि जब कोई अध्यापक नाचूरल तरीके से सिखाने के लिए दूतिय भाशा को यदि प्रयास करता है, तो जादे सहज तरीके से, जादे आसान तरीके से उसे सीख पाता है अब हम यह समझने की कोशिश करेंगे कि मात्रिभाषा एवं अन्य भाषा सिक्षण में कौन से ऐसे मनोवैग्यानिक पक्ष हैं जिसके आधार पे दोनों के सिक्षण में अंतर करना पड़ता है तो मात्रिभासा सिक्षण एवं अन्य भाषा या द्वितिय भाषा सिक्षण में कई मुल्भूत अंतर हैं और इनमें सर्व प्रमुखिया है कि जब कोई बालक स्कूल में पढ़ने जाता है तो अपनी मात्रिभाषा को ध्वनी विवस्था व्याकरन एवं शब्दावली को सीख चुका होता है और अपनी मात्रिभाषा की ध्वनियों का द्यानिक जीवन की शब्दावली एवं उसके सरल वाक्य के सांचों से ठीक तरीके से अभ्यास्त हो चुका होता है मात्री भाषा के संदर्व में और जब हम उसको दूसरी भाषा सिखाते हैं जब कोई अन्य भाषा सिखाते हैं तो अन्य भाषा के सिक्षन के आरंब में वहां अन्य भाषा के वाक्यों के सांचों से बिलकुल आपरचित एवं अनिभिग्य होता है और इसी के साथ ही अन्य भ अन्य तुतिय भाषा इंधर बहुत महत्तुपूर्ण हुआ विक आत거든 ुष० Chuiva जे विलिविश्चय में जबत्ए काया है वाँ माघ्ज अन्य आध्या करानी हो करणिंग दिए असठीक त्रह को बहुत सर्ино 쪽 आधे Δेखते हैं कि अन्य भार्षा और विदेशी भाषा को भी समाहित किया जाे तो हम autobi को लग्ष भाहर्षा के स्वरिविग्ण सम्मंधि तधा विवस्था परक अभिलक्षणों, प्रयोगों, विशिष्ट सब्दावली तता भाषिक संस्कारों को जिसे linguistic rights अंग्रेजी में खहते हैं का सुक्षम ज्यान होना चाहिए जो सक्षक सिखा रहा है उसको भाषा जो लक्ष भाषा है उसकी पूरी समझ होनी चाहिए जिससे कि यदि विद्यार्थी मातरि भाषा से सम्मंधित करके वह कोई प्रशन पूछे तो अध्यापक उन विशिष्ट सब्दावली उसे, उन भाषिक संसकारों से और उन अभिलक्षणों और प्रयोगों से ठीक तरीके से परजित हो और उसको ठीक तरीके से इसको समझा पाएं हम यहां बाट ठीक तरीके से समझ रहे हैं कि प्रसिक्षणार्थियों की भाषाओं की सन्मचना का ज्यान ठीक तरीके से होना चाहिए और सिक्षार्थि, सिक्षार्थियों की मातरी भाषा या मातरी भाषाओं के परसपर समधी विश्लेशन जिसे हम लोग interactive analysis कहते हैं, उससे ठीक तरीके से परचित होना चाहिए, जो भाषा के interaction में जो छुटी छुटी बाते हैं, उससे ठीक तरीके से परचित होना चाहिए और छात्रों को भाषा सीखने में जिन समस्याओं इवं बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है उन में उनको पहचानने के ख्षमता तथा उसके समाधान करने की योकिता होने चाहिए अध्याबक के अंदर यह गुण होना चाहिए कि वह यहाँ पहचान सके कि क्या क्या तकलीफ क्या क्ठिनाई विदेशी भाषा के सिक्षण में एक बच्चा उसकी कख्षा में महसूस कर रहा है जब तक वह यह उसका एलिस्टमेंट प्रापरली नहीं करेगा जब तक उसको ठीक तरीके से नहीं समझेगा कुश्सा प्रात्मिक सर्त है यह उचान के स्तर पे यह यह कॉंप्रेहिंशन पे यहीं सतर बिंग के सतर पे हुँड़ू लेंगवेज की सिक्ल्सक्यल के पर भी हो सकती है अब यह जिम्मेधर्य का द्यापक कीए मैं उसके डीटियल में नहीं जा रहा हूं एक सिम्मेदारी उस अध्यापक की है कि जो भी तकलीफ उस भच्चे को आ रही है उसकी कक्षा कक्ष की परिस्तियों में उसको identify करें चुकि जब तक वह identify नहीं करेगा उसका solution तो कता ही संभवी नहीं है तो उसको identify करें और फिर उसके समाधान के लिए वह जो भी प्रयास कर स राकता है अपनी योग्यता के हैसाब से उसे करना चाहिए अगली जो बात है वह है कि अध्यापन सामगरी निर्मान तता उसका प्रस्तूति करन करते समय सिक्षकों को सजग रहना चाहिए तागे शात्रों में लक्ष भाषा को बोलने लिखने पढ़ने और समझने की आदत सिक्षक सामगरी के प्रती रुची उत्पर्न हो सामानित्या दुतिय भाषा भाषा सिक्षण करते वक्त अध्यापक जो है वह रुची उत्पर्न करने का काम नहीं करता है मुझे लगता है कि यहां पर जो सिक्षक साहयक सामगरी के जो संप्रतिया है उस पर हमें हमारे सिक को ध्यान देना हो कि दुती भासा के सिक्षड में उसके कुछ निर्माड करें है उसका आयो प्रियो उपलब दता सुनच्चित करें अडियो विजुल एड्स या जो भी सिक्षक सहायक समगरी जो इस्तेमाल होती है उसके दो पक्ष होते हैं पहला पक्ष तो होता है कि आपके टीचिंग लर्निंग प्रॉसस को फैलिसेट करता है और दूसरा पक्ष जो होता है वह विद्यार्थियों को एक बार हुची उत्पन्न तो करता ही है जब भी आप कोई टीचिंग एड्स लेके करक्षा में जाते हैं तो आप यह देखते हों हुआ जिसे उसमें हमारी सिक्षड में भी सहिता मिलती हैं बच्चों के समझ में भी लेकिन हमारे होते हैं बियाड इया अ डियलेट प्रोग्राम में होते हैं इसको पर पनिश्मेंट नहीं देखना सब्सकेजिए अप आधा काम का माहल भून हो जबकि बच्चों का interest पैदा हो जाए बच्चो बच्चे तयार हो जाए जिसे हम principle of readiness कहते हैं तो यदि आपने उनको सीखने के लिए ready कर दिया तो आपका आधा काम तो ऐसे ही हो गया बाकी आधा काम आप करने के लिए कक्षा में है तो इसको punishment नहीं समझना चाहिए यह एक इस तरीकी की चीज है ज और इसके लिए आप बिविने activities और नाइस कर सकते हैं संभाशन करा सकते हैं उस भाशा में वादिवाद प्रतियों की ताज से debate competitions कहते हैं शाबदी का भिने अभिने पोशाक वगरे के ज़रत नहीं होती है उसमें आप पात्र निर्मान कर देते कहते हैं कि तुम्हें रामन क अमाम जो चोटे-चोटे poems हैं उसके characters में आप उसको ढालके शाबदी कभिने है तुभी प्रेवित कर सकते हैं और अलग-अलग रसों के अनुरूप कविता पाठ अभिने तो चोटी कक्छाओं में तो है ही रुचिकर लेकिन बड़ी कक्छाओं में भी बहुत अच्छा इस पात्र दे देते हैं कि आप इस पात्र के हिसाब से आपको बोलना है इसी के हिसाब से आपको एक्टिंग करनी है इसी के हिसाब से आपके बोलने का टोन होना चाहिए तो भाशा जो है उसकी प्रभावित होती है अब भाशा को लेकर हमें यह भी जानना चाहिए कि ब्रेन से इसका क्या संबंद है भाषा जो है मानो मस्तिस्क से किस प्रकार से संबंदित है तो इस बात में तो कोई दो राय नहीं है यह बात तो बिल्कुल नश्चित है कि भाषा का मानो मस्तिस्क से कोई न कोई संबंद तो है कोई न कोई और जो भी संबंद है वह बहुत गहरा संबन्द है चोकि हम अक्सर ऐसा देखते भी है कि सिर के किसी खास हिस्से में जब चोट लग जाती है तो सब कुछ तो ठीक रहता है लेकिन भाशा कई बार विचलित हो जाती है और कभी समझ में आना बंद हो जाता है तो कभी बुल्ला अस्थिर हो जाता है कभी शब्द निर्माण प्रक्रिया में परिशानी हो जाती है तो कभी वाक के बनाने में उल्जान होती है वाक के ठीक तरीके से नहीं बन पाता है तो इस बात से यह बात तो समय समझ में आ जाती है कि भाषा का मानो मस्तिस्क से कोई न कोई सम्मंद तो है और मानो मस्तिस्क के हिस्से में भी भासाइक शमता में मुख भुमिका निवाते हैं और मनुष्य के मस्तस का बाया जिसी वाम भाग लेफ्ट साइट कहते हैं भाग भासा से संबंदित क्रियाओं को नियंत्रत करने का कारे करता है हमारे सिक्षा व्यवस्ता में यह दुर्भाग पुर्ण है इस्थिती है कि हम अध्यापक होने के कारण क्या हमारा काम है हमारा काम है बिहवियर को मौडिफाइं करना और बिहवियर मौडिफाइं कैसे होगा जब आप ब्रेन को समझते हैं जब आप मस्तस क्य। कोई टीचर इस अब ब्रें चेंजर दिमाग को परिवर्तित करता है और हमारे यहां यह स्थिति है कि ध्यापक जो है वो दिमाग के बारे में कुछ जानते ही नहीं है हाला कि मैं यह नहीं कहता कि उसे एक neuroscientist होना चाहिए लेकिन मैं यह जरूर मानता हूँ कि ब्रेन का सिक्षा में क्या उप्योग किया जा सकता है ब्रेन के स्ट्रक्चर की क्या जानकारी सामाने जानकारी तो एक ध्यापक को होना है हम देख रहे हैं कि हम स्ख्षा विवर्ष्ता का मुल्यांकन सिस्टम है पूरा ब्रेन पर निर्भे करता है मुल्यांकन होता है और उस पर ध्यान देना चाहिए news it is ended by now लेकिन, उसके महत्व को समझना है, ब्रेन के बारे में कुछ जानकारी तो समाने जानकारी मन्द्याबकों को होनी चाहिए और थोड़ी बहुत उस पर बाचित समाने बाचित करेंगे, अंदर ना जाते हुए तो brain का जो बाया हिस्सा होता है जिसे left back कहते हैं वो भासा से संबंधित क्रियाओं को नियंतरत करता है और दाया हिस्सा जो है जगा संबंधित समझ जिसे spatial orientation कहते हैं space से संबंधित orientation कहते हैं उसका proportion कहते हैं उससे संबंधित दक्षताओं को नियंतरत करता है बाया हैसा जो है वह भाशा के लिए काफी महत्पून होता है और बाया हैसे का एक भाग है जिसे हम ब्रोक्स कहते हैं ब-r-o-c-k-s से हम स्पेल आउट कर सकते हैं और भाशा को यह हैसा सबसे अधिक प्रभावित करता है यह सिक्षार्तियों को जानना चाहिए और यह भाग ध्वनीवा ब्रहाज को ठीक से निकाल पाने वह वियाकरन सब्बंदित ख्षमताओं से जुड़ा हुआ होता है ब्रोक्स जो बाया हिस्से में ब्रेन के स्थित है वह व्याकरण संबंदी और ध्वनी वह आवाज को ठीक तरीके से निकाल पाने का जो फंक्षन है का जो प्रकार्य है उसको संबादित करता है जबकि भासा से जुड़ा दूसरा हिस्सा है वेरनिक जिसे वेरनिक एरिया हम ल को समझने से शब्दों वाक्यों को कॉंप्रेहंड करने से जुड़ा हुआ है इसलिए मस्तिस का यह भाग यह हिस्सा सुनने वा पढ़ने में मदद करता है इस तरीके से हम देखते हैं कि भाशा जो है वह एक तरीके से साइकोलोजिकल प्रोसेस तो ही सोशल प्रोसेस तो हम सब रोग जानते हैं पूरा का पूरा साइकोलोजिकल प्रोसेस है और उसके लैंग्वेज के टीचिंग में भी भाशा के सिक्षण में भी मनोविज्ञान की एक महत्रपोण भूमी का है धन्यवाद मिस्रादी आपने इतने गूंड विसे पे और इतने जटिल विसे पे इत यह हमारे सिक्षों के लिए नए हो सकते हैं यह असल में जो हमारे यहां जो विवस्था है उसमें हम लोग behavior modification के चर्चा करते हैं पहले भी उस बात का संदर पले रहा था लेकिन हमारे यहां क्या है कि brain से अध्यापा कक्षा में किससे deal करता है और जब तक वह दिमाग को ठी के समस्ता नहीं कम से कम उसके पास basic जानकारी जब तक नहीं तब तक वह बहतर तरीके से विद्यार्थियों को पढ़ा पाएगा ऐसा संदे है समानतिया होता क्या है कि विद्यार्थी यह समय जब language में ठीक तरीके से परकॉर्म नहीं करता है तो अध्यापक मानता है कि यह बदमाशी कर रहा है यह नहीं सीख रहा है अध्यापक यह नहीं समझता कि हो सकता है कि इसका ब्रेन जो है उस तरीके से इक्विप्ट नहों उसके ब्रॉक्स एरिया में कोई समस्या होगी तो हो सकता है कि वह ध्वानी निकालने में यह आवाज को आइडेंटिफाइब करके उसको एक्सप्रेस करने में अक्षम नहीं समझते हैं और एक सिक्षण के परिवासा भी है टीचिंग इस ब्रेन स्टॉर्मिंग को समझना है यह दोनों अलग है और जो आतंगवादी घटना है करनी है जो है ब्रेन स्टॉर्मिंग की जहां और शकता है जो उनकी तर्क कि आ सकता है उसको हम संतुष्ट करें ना कि हम अपना तर्क उन पर थोप दें जी जी तो इसको समझना होगा हमारे सिक्षकों को तो सिक्षक को यह समझना होगा कि जब भी उसका ब्रोक्स एरिया ठीक से काम नहीं करेगा तब वह ध्वनी वह आवाजों को ठीक तरीके से निकाल नहीं पाएगा इसमें उसको समस्या होगी तो इसके लिए उसको छड़ी उठाके पीटना नहीं आजकल तो वह इंडियर भी होगा है बच्चों को बोर्ड पे नहीं दिख रहा है बच्चा पढ़ नहीं पा रहा तो सिक्षक समझने की बदमास है और सामान ये बात चिती है कि ब्रोक्स एर अजय करें दिख व्याकरहन से भी षम्दस समझने है और ये जब इसक ब्रोक्स एरिये ठीक होगा ब्रोक्स एरियों प्रॉपर सिचुकुएशन में होगा तभी जाके वह ब्याकरण के और ग्रामर की बारीकियों को संझेगा और दूसरी जो चर्चामेने की जिसे कि मैं व् एरिया कहते हैं यह हिस्सा जो है शब्दों वाक्यों के अर्थ को समझने से जुड़ा है कॉम्प्रेहेंसन से जुड़ा है यदि किसी भच्चे का वेरानिक एरिया यदि कमजोर है और वेरानिक एरिया यदि ठीक तरीके से डेवलप नहीं हुआ है या किसी दुरघटना या एसी स्थिति में वह हो सकता है कि शब्दों को निकाल पा रहा हो लेकिन यह समभव कि अर्थ को समझने में उसे जिक्कत हो उनने वह पढ़ने में सकता है कि दिक्त हो वह कोई बात सुन ओर लेकिन उसका आर्थ नहीं कॉम्प्रियेंड कर वह कोई चीज पड़ रहा हो और पढ़ने के दोरान वह उसका अर्थ। ठीक तरीके से नहीं समझ में आ रहा तो यह हमारे अध्यापकों को हमारे सिक्षकों को समझना चाहिए कि ब्रोक्स और वरनिक एरिया की वज़े से ऐसा होता है कई बार हो सकता है बच्चे शैतानी भी करते हैं लेकिन हमेसा शैतानी नहीं कर रहे होते हैं अध्याब विद्याले निजी विद्याले थो अपना स्वय में वस्ता करते हैं सरकारी विद्याले उंको निर्देश हैं कि बच्चों का मेटकल चैकप बगर सुब्धाएं होती हैं वार्शिक डॉक्टर आते भी हैं उनको बुलाया भी जा सकता है तो अगर कोई बच्चा न बहुत बहुत धनवाद मिस्रा जी मैं आपका हिर्दह से आभार व्यक्त करता हूँ कि आपने अच्छे तरीके से इतने जटिल विसे को रखा है सहे जो सरल सब्दों में मुझे भी लाब मिला है मैं समस्ता हूँ इस इक चार्तियों को भी लाब मिला होगा और इसके लिए मैं हिर्दह साभार व्यक्त करता हूँ धन्माद व्यक्त करता हूँ नमस्कार मुझे नमस्कार